हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में क्राफ 2315 तो आज मैं लिके आई हूँ आपके लिए अपने हाता से बनाईवी चीजों से दिवाली डेकोरेशन का बहुत ही प्यारा आइडिया तो किसी ने मुझे से रिक्वेस्ट किया था तो उनी की रिक्वेस्ट पे में प्यारा सा आइडिया लेके आई हूँ अगर आपको डेकोरेशन पसंद आए तो कमेंट जरूर कीजिएगा तो चलिए बीना डिले कि हम आज की वीडियो को शेरो करते हैं तो देखिए सबसे पहले मैं यूज कर रही इस तरीके से कार्टबूट बॉक्स का अगर आपके पस कार्टबूट बॉक्स नहीं है कोई भी पुराना आपके पस जिसे हमारे पस बक्से वगरा पड़े होते हैं उसका भी यूज कर सकते हैं उसको मैंने cover कर लिया उसके बाद यहाँ पर यह लटकन लगा ली मैंने यह मैंने आपके साथ share किये हुए ideas यह side वाली और यह जो center वाली है यह मैंने खुदी घर पे बनाये हैं सारे DIY और कल मैंने आपकी वीडियो में यह सारे आपके साथ share किये थे तो इन्हें मैं देखे इस इस तरीके से उसके बाद यह artificial flowers हैं आप चाहें तो उन से भी pom pom की तरीके से इसे बना सकते हैं लेकिन मैंने इन्हें market से खरीदा है Amazon से लिया है मैंने आप मीशो से Amazon से online इसे मगा सकते हैं तो यह काफी सस्ते मिल जाते हैं और यह देखे बहुत ही प्यारा इनका लुक आता ह आप चाहें तो फूलों की मला भी यूज कर सकते हैं इसकी जगा पर यह हमारे हर टाइम यूज हो जाएंगे फूलों की मला हम एक बार लाएंगे तो वो एक या दो बार ही चलती है लेकिन यह आपके हर दिवाली की decoration में यूज हो जाएंगे उसके बाद देखें इस तरीके जाली उपर से भी घुमाते वे देखिए जहां जहां भी आपको ठीक लगे वहां पर देखें इस तरीके से आप लाइट को घुमा लेजी लड़ी को तो यह जब रात को जलेगी तो बहुत प्यारी लगेगी तो देखें हमारी इतना हो गया उसके बाद मैंने बीच में बनाने वाली हूँ आम के पत्तो की रंगोली यह रंगोली मैंने कल आपके साथ शेयर की थी और यह आईडिया आपको बहुत पसंद आया था तो यहां पे भी मैं देखें इस तरीके से रंगोली बना रही हूँ आप चाहें तो सिंपल आम के पत्तो की डेकोरेशन करके यहा वाला stand रग दिया, तो बहुत ही प्यारा इसका look आता है देखिए, अब इसके बाद मेरे पास ये थोड़ी tea lights हैं, इन्हें मैं यहाँ पर जला दूँगी, ये देखिए इस तरीके से, आप चाहें तो लड़ी को ही बीच में लगाना चाहें, तो लगा सकते हैं, और ये मैंने लटकन आ गई और side वाले, सभी की सभी चीजें इसमें mostly मैंने घर पे ही बनाई हुई हैं, और आपके साथ share की हुई हैं, तो इन सारी चीजों से देखिए आप इस तरीके से, दिवाले में अपने मंदिर को decorate कर सकते हैं, इस तरीके से simple सी रंगोली बना सकते हैं, वैसे भी आम के पते दिवाली में पूजा में यूज होते हैं, तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं, देखिए और ये बहुत ही प्यारा डिजाइन लगता है, और side की decoration और इस तरीके से देखिए, ये मेरी decoration हो चुकी है complete, तो I hope आपको ये idea अच्छा लगा होगा, तो पूरा light के साथ ये बहुत ही सुन्दर लगता है, तो अगर आपके घर में कोई बड़ा सा मंदिर नहीं है, अलग से आप लक्षमी पूजन के लिए इस तरीके से इसे डेकोरेट कर सकते हैं, कुछ नहीं चाहिए कि कार्डबोर के बॉक्स चाहिए, उसका मैंने आसन बनाया है, और बा कि अजया है, यहीं है, एए जसे उनाया है, तो फिर अजया है, यहीं है, पूप है।